Hello guys, welcome back on my YouTube channel. और आज अपन ख़ास तौर से डिस्कस करने वाले हैं कि आरपीएससी के तहत ख़ास तौर से राजस्थान के लिए अपन बात कर रहे हैं। और हाल ही के अंदर वैसे तो देखो एमपी पीएससी के अंदर भी या फिर एमपी स्टेट के अंदर भी असिस्टेंट प्रोफेसर या सहायक आचार्य का जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट होने वाला है 27 या 28 जनवरी के आसपास। और आरपीएससी में देखो सिस्टम अलग है थोड़ा। आरपीएससी में जो पेपर है वो तीन पेपर होते हैं पेपर पैटर्न के अंदर। सहायक आचार्य की बात कर रहे हैं अपन असिस्टेंट प्रोफेसर जो 2023-24 में होने वाला है, उसमें पेपर थर्ड है वो अपन सभी को पता है। पेपर थर्ड जिसमें जीके ऑफ राजस्थान जो था वो कंप्लीट हो चुका है। जो ये जो पेपर था वो अपना कब था, सात एक चौबीस, ये पेपर अपना कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, इसमें पहले तो अपन थोड़ा सा इसका पेपर पैटर्न देखते हैं। क्या आप लोगों ने एग्ज़ाम दी भी है सभी आ, मेरे फ्रेंड्स, इन्होंने देखा होगा कि ये जो पेपर था उसमें नंबर ऑफ जो क्वेश्चन थे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस थे वो कितने थे, हंड्रेड। और क्वेश्चन हंड्रेड थे, मार्क्स कितने थे, फिफ्टी, फिफ्टी जो मार्क्स है उसका आपका पेपर कंडक्ट हुआ था। अब अपना जो आज का वीडियो जो है वो खासतौर से इसलिए लेके आए हैं अपन कि सिलेक्शन के लिए आपका जो पेपर थर्ड है या जीके का पेपर है वो कितना स्कोरेबल रहता है या कितनी उसकी आवश्यकता आपको पड़ती है। कई ऐसे डाउट्स हैं जो डेली कहीं ना कहीं कोई कमेंट करके पूछता है, तो उन सभी डाउट्स को अपन इस वीडियो में क्लिक करेंगे और उनका सबका जवाब वन बाय वन अपन देंगे। और लास्ट ईयर की जो कट ऑफ है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। खासतौर से बॉटनी सब्जेक्ट के रिगार्डिंग आपको मैं बताऊंगा लास्ट के अंदर कि लास्ट में कट ऑफ कितनी रही थी और पेपर में आपको थर्ड में कितने मार्क्स अगर हैं देन आपके चांसेस कितने रहते हैं, अगर है तो फिर आपको सेकंड और फर्स्ट पेपर में कितने स्कोर करने की ज़्यादा आवश्यकता है और कैसे स्कोर कर सकते हैं वो भी थोड़ा सा आज अपन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो अपन देखते हैं कि पेपर जो थर्ड हुआ है राजस्थान का जीके, उसमें कितने स्टूडेंट्स का या फिर अपन कहें कि प्रेजेंस तो आपको पता है लगभग जो है प्रेजेंट वो कितनी रही है इसमें 49% के आसपास ही प्रेजेंट रही है। ठीक है, प्रेजेंस काफ़ी ज़्यादा कम है, मतलब 50% के आसपास ही है। और दूसरी चीज़ है कि आपका स्कोर कितना रहा है। जिन स्टूडेंट से या जिन फ्रेंड से भी बात हुई है उनका लगभग स्कोर मैं आपको बता देता हूँ। पेपर के अंदर आपका जो स्कोर है वो देखो मिनिमम का तो अपन कह नहीं सकते, मिनिमम का तो कोई स्टूडेंट ऐसे भी हो सकते हैं जो प्रिपेयर नहीं हुए हैं और डायरेक्ट एग्जाम में बैठे हो, लेकिन जिन्होंने रियल में प्रिपरेशन की है इस पेपर के लिए उनका स्कोर मैं आपको बता देता हूँ। एक तो है 20 से 25 मार्क्स, एक है 25 से 30 मार्क्स, एक कंडीशन ऐसी भी है कुछ स्टूडेंट 30 से 35 मार्क्स भी आ रहे हैं। इसका मतलब ये कंडीशन है भाई जिनके ये मार्क्स बने हैं, ठीक है, और ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है भाई देखो जिनकी कंडीशन ऐसी हो 15 से 20 मार्क्स भी बने हैं तो भी नेगेटिव ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है, घबराने की आवश्यकता नहीं है, अपने को अपने सब्जेक्ट के ऊपर फोकस करना है। लेकिन एक कंडीशन ऐसी है कि जिन कैंडिडेट के मार्क्स साई खास तौर से साइंस में बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स है, मैथमेटिक्स है, उन सब्जेक्ट में अगर किसी कैंडिडेट के 20 से 25 में बन रहे हैं that meant काफ़ी बेस्ट है। ये क्या है, बेस्ट है काफ़ी। दूसरी चीज़ है जिन कैंडिडेट के 25 से 30 के बीच में बन रहे हैं वो काफ़ी बेस्ट है, ठीक है। और जिनके ये बन रहे हैं उनकी तो बात ही अलग है, 30 से 35 वैसे तो ये खास तौर से जो आर्ट्स के कैंडिडेट्स हैं उनके बन रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर किसी के साइंस में भी बन रहे हैं तो सबसे बेस्ट है। अब अपना ये है कि अगर लास्ट ईयर का आंकड़ा अपन देखें, लास्ट ईयर में काफ़ी कॉन्टैक्ट हुए, उन सभी का निष्कर्ष ये निकला कि जिन कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ था लास्ट बार, उनके परसेंटेज या उनके कट ऑफ जो मार्क्स थे वो कितने थे, तो उनके मार्क्स जो थे वो लगभग 20 से 25 मार्क्स जिस कैंडिडेट के थे उनके सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स होने के कारण से सिलेक्शन उनका हुआ है। कई केस ऐसे भी देखने को मिले हैं, इंटरव्यू में उनके 6 नंबर दिए हैं, लेकिन फिर भी वो क्या है, सिलेक्टेड है। कईयों के 18 नंबर दिए हैं लेकिन नॉट सिलेक्टेड। इसका मतलब इंटरव्यू के भरोसे या इंटरव्यू के ऊपर डिपेंड अपने को नहीं रहना है। अपना सिलेक्शन अगर होगा तो केवल किस पे होगा, रिटन एग्जाम, इसी पे अपना बेस्ट पे सिलेक्शन होता है, ना कि इंटरव्यू की। इंटरव्यू में आपको जो भी मिनिमम मार्क्स या मैक्सिमम मार्क्स मिले वो आपको प्लस रहते हैं, लेकिन सिलेक्शन अपना हमेशा कौन देता है, रिटन एग्जाम ही देता है। इसलिए अपन सबसे पहले तो ये मार्क्स, जिन मार्क्स के साइंस वालों के ये परसेंटेज बन रहे हैं या मार्क्स बन रहे हैं, सबसे ज़्यादा उनको फोकस करना है अपने को पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। दूसरी कैंडिडेट कि जिन कैंडिडेट के 15 से 20 मार्क्स के बीच में बन रहे हैं और उनको लगता है हमारे 40% नहीं बन रहे हैं, तो हम पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड की प्रिपरेशन करें या नहीं करें। पहली चीज़ तो जहाँ तक इसमें है 40% का कोई रूल इसके अंदर नोटिफिकेशन में जारी नहीं हुआ था कि मिनिमम आपको क्वालिफिकेशन 40% चाहिए, इसका नोटिफिकेशन में तो कहीं नहीं है, इसलिए इसको आप माइंड से निकाल दें। पहली चीज़ तो आपके अगर इतने मार्क्स बन रहे हैं तो भी आपको पेपर सेकंड और पेपर फर्स्ट को अच्छे से स्ट्रॉन्ग करना है, और इतने बन रहे हैं तो बेस्ट है, ये सबसे बेस्ट है।
ठीक है, ये दोनों कंडीशन। ये तो वैसे भी जो कैंडिडेट ऐसे हैं वो तो वैसे भी ब्रिलियंट ही हैं, कोई जिनके इतने मार्क्स को स्कोर कर रहा है वो तो काफ़ी अच्छे ही हैं। ठीक है, अपन इन दोनों की बात कर रहे हैं, ये वाले जो कैंडिडेट हैं इनको अब जो फोकस करना है किसके ऊपर करना है, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के अंदर। दूसरी चीज़ अपन देखें कि अब कितना स्कोर करें किसमें, खास तौर से मैं आपको बताऊं बॉटनी का कि बॉटनी में अब स्टूडेंट को कितना स्कोर करने की आवश्यकता है। किसी स्टूडेंट को अपन एवरेज लेके चलते हैं, 25 मार्क्स है और 20 मार्क्स है, किसमें है ये, GK में। अब उसके लिए कितना डिफिकल्ट है तो पहले एक बार अपन मैं आपको ले चलता हूं आरपीएससी के तहत होने वाला जो एग्जाम 2020 में था उसमें बॉटनी की फाइनल कट ऑफ क्या रही थी आफ्टर इंटरव्यू। ठीक है, आफ्टर इंटरव्यू कट ऑफ अगर अपन देखें तो यहाँ पर कट ऑफ इंटरव्यू कितने मार्क्स में होता है, 24 मार्क्स का। पेपर तीनों मिलाकर कितने होते हैं, 200 मार्क्स का, और यहाँ पर कितने में से होता है, 224 नंबर में से होता है। ठीक है, तो 224 में से आउट ऑफ 224 में से कितने मार्क्स आपके बने हैं, तो यहाँ पर मार्क्स के अंदर दिया गया है जनरल की जो कट ऑफ थी वो कितनी थी, एक सौ उनचालीस पॉइंट जीरो सिक्स, E W S में थी एक सौ चौंतीस पॉइंट अड़तीस, एस सी में था एक सौ छब्बीस पॉइंट अड़सठ, एस टी में था एक सौ तीन पॉइंट पचानवे और ओ बी सी में था एक सौ सैंतीस पॉइंट अठारह, एम बी सी में था एक सौ एक पॉइंट सेवन एट। ये कुछ इसकी कट ऑफ्स थी। अपन कट ऑफ लेके चलते हैं, ये वाली, ये वाली कट ऑफ लेके चलते हैं। एक संभावना ये भी हो सकती है कि जो कट ऑफ ये रही है वो कितनी सीटों पे थी, लास्ट बार कितनी सीट थी, 33 पोस्ट थी, किसमें, बॉटनी के अंदर। अभी कितनी है, 70 पोस्ट है, 70 पोस्ट जस्ट डबल है। इसका मतलब कट ऑफ इससे एक दो नंबर कम ही जाएगी, इससे ज़्यादा जाने की संभावनाएं नहीं रहेगी। लेकिन फिर भी अपन एक इस आइडिया को लेके अगर अपन चलते हैं तो आपके जो पेपर, अ, subject है, subject में कितना स्कोर आपको करना होगा अब, ठीक है। सभी स्टूडेंट्स खासतौर से subject में, अ, जिनके 20 मार्क्स बन रहे हैं प्लस आपको कितने लेके आने हैं, प्लस आपको लगभग 110 मान लो एक बार, ये मार्क्स आपको कितने में से लाना है, 150 में से। 110 कितने में से हैं ये, 150 में से 110 नंबर लाने हैं, 110। और यहाँ पर अपन देखें 130 मार्क्स आपके बनते हैं। 130 अगर बनते हैं प्लस आप इंटरव्यू, इंटरव्यू में मिनिमम आप लेके चलते हो इसमें से 10 मार्क्स, क्योंकि जिसके इतने बने हैं उनके 10 मार्क्स आ सकते हैं इंटरव्यू में, और यहाँ पर 140 मार्क्स के कैलकुलेशन हो सकती है। ये एक पॉसिबिलिटीज़ है कि आप इस आइडिया से लेके चलते हो। और यहाँ पर दूसरी कंडीशन अगर अपन इसको देखें, 25 मार्क्स है, 115 है, तो यहाँ पर अपन देखें और ये 130 मार्क्स बन रहे हैं। 130 मार्क्स में प्लस 10 करें अपन तो यहाँ पर 140 नंबर बन रहे हैं। यहाँ पर, यहाँ पर 150 मार्क्स बनेंगे ना, ये 135, 40, यहाँ पर अपन देखें 140 बनेगा, 5 5 10 4, ये 140 मार्क्स आपके जो बनते हैं 140 प्लस 10, तो यहाँ पर 10 में ये जोड़े अगर इंटरव्यू का तो भी आपके 150 मार्क्स बनते हैं, और 150 मार्क्स आप मिनिमम लेके चलते हो तो इससे ऊपर कट ऑफ कभी भी नहीं जा सकती। अब ये जो कैलकुलेशन है आपके, इसके अकॉर्डिंग आप सेकंड प्रिपरेशन के, सेकंड जो पेपर है उसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं। खास तौर से बॉटनी में, बॉटनी की अपन देखें चाहे एम पी पी एस सी का हो और चाहे आरपीएससी का हो, दोनों में जो सिलेबस आपको मेंशन किया गया है उसके topic to line to line आपको वो टॉपिक्स क्लियर करने हैं सबसे पहले तो। और जहां भी थ्योरी की बात करें, किसकी बात करें अपन, बॉटनी की, सबसे पहले सिलेबस, सिलेबस में लाइन टू लाइन आपको क्या करना है, कवर करना है। Cover with short notes, short notes. इसके साथ में जिस टॉपिक को आप क्लियर कर रहे हो उसी के साथ में लास्ट ईयर के सोल्ड पेपर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। किसकी? सोल्ड पेपर की ज़्यादा प्रैक्टिस करना है ताकि आज तक जितनी भी एग्ज़ाम हुई है अपने राजस्थान में हुई है, अपने राजस्थान के आसपास के स्टेट्स में हुई है, इंडिया के किसी भी स्टेट्स में हुई है, बॉटनी में ASSISTANT PROFESSOR का या जहां भी किसी भी बॉटनी से रिलेटेड कोई भी एग्ज़ाम का अगर आपको पेपर मिलता है उन सबको आप ज़रूर सोल्व करते रहें साथ साथ, ताकि उनको सोल्व करने से आपको एक तो ये पता लगेगा किसी टॉपिक में से कोई चीज़ आपकी छूट गई है तो वो यहाँ कवर होगी, यहाँ आपको नया क्वेश्चन मिलता है तो नेट पे सर्च करके देखिए, यूट्यूब पे देखिए, काफ़ी ऑप्शंस हैं, तो वहाँ से आप इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं। इस प्रकार से थोड़ा सा मैंने मेथड बताने की कोशिश की है। तो अभी जो एमपीपीएससी में एग्जाम है अपनी, तो चलो मई में है, आरपीएससी के तहत होने वाली जो है वो कितनी है, मई के अंदर एग्जाम होने वाला है, इसलिए टाइम है अभी। तो भी आप daily regular theory with last के शॉर्ट पेपर, इसके लिए शॉर्ट पेपर जो हैं वो अपनी एक तो ये बुक मैंने भी जो बताई थी आप लोगों को पहले भी बता रखा है कि असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए ख़ास तौर से कोई भी कैंडिडेट हैं एमपीपीएससी चाहे आरपीपीएससी या आरपीएससी के तहत होने वाली जो असिस्टेंट प्रोफेसर की बॉटनी की है उसमें लास्ट ईयर के शॉर्ट पेपर इसमें कलेक्ट किया गया है। यहाँ पर देखो आरपीएससी का है, आरपीएससी के चार पेपर दे रखे हैं, एमपीपीएससी का दे रखा है, इसके अलावा जो सीपीएससी का है, सीपीएससी के दो हैं, और यूपी का है, उत्तराखंड का है, वेस्ट बंगाल का है, आरपीएससी का एक एससीएफ बॉटनी का भी एक्स्ट्रा ऐड किया हुआ है, एक आरपीएससी डबल एआरओ का भी एक्स्ट्रा इसमें ऐड किया हुआ है। ये सभी पेपर्स का इसके अंदर कलेक्शन है। बाई लैंग्वेज में ये बुक जो है वो अवेलेबल है, हिंदी और इंग्लिश में अच्छी पेपर क्वालिटी के साथ में। आपको बाई पोस्ट जो है ये पड़ेगी एक सौ दो सौ पचास रुपये की, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स ने इसको परचेज़ की भी है, बाई पोस्ट मैंने भेजी भी है उनको। आपको सिर्फ इतना करना है कि इसको ऑर्डर करने के लिए आप व्हाट्सएप पे एड्रेस करें nine six three six zero four double nine eight nine के ऊपर आपको क्या करना है, अपना एड्रेस, आपको क्या करना है, सिर्फ एड्रेस सेंड करना है। क्यूआर सेंड करेंगे, क्यूआर के ऊपर आपको क्या करना है, दो सौ पचास रुपये करना है। उसी दिन आपकी बुक जो है वो पोस्ट कर दी जाएगी। तीन या चार मैक्सिमम पाँच दिन के अंदर आपको बुक जो है वो मिल जाएगी।